सब्स्राइब कीजिए मेगा फोटो स्टूडियो चानल को और बेल आइकन को दबए लेटस वीडियो सबसे पहले आपने मोबाइल फोन पर देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हो सतिश भाले रहूँ आप देख रहे हो मेगा फोटो स्टूडियो फोटोग्राफ़ी यूटूब चैनल आज की इस वीडियो में एप्सवन का L800 फोटो फ्रिंटर उसकी सेटिंग के बारे में बात करेंगे और मैं आपको स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा कि उसकी इमेज कॉलिटी की जो बेटर सेटिंग लाने की जो सेटिंग है वो किस तरह के से आप लगा सकते हैं अगर या 805 हो या एक यल 800 हो या 8010 हो ये तीनों प्रिंटर भी हो तो वे आप सेम सेटिंग लगा सकते हैं और ये साथ ही साथ में स्क्रीन पर आपको पासफोट फोटो भी एक मिनिट में कैसे प्रिंट करना है और उसके एक्शन कैसे होती है वो तो आपने देखी लिया होगा ले अपिके लिए ये वीडियो है जरूर आगर पसंद आता है तो लाइक करना अगर आपकी प्रिंट सही नहीं आती है उसमें लाइनिंग आ रही है तो आप डिलीट प्रेस करके एक आन उफ का बटम प्रेस कर सकते हैं डिलीट और आन उफ का उसके लिए आपको एक टेस्ट प प्रिंट देता हूँ ठीक है इससे पता चलेगा आपको कि यह प्रिंट सही आने वली है कि नहीं डिलीट प्रेस कर रहा हूँ और स्टार्ट बटन दो तीन सेकंद दबा के रखना है तो उसका टेस्ट प्रिंट आ जाएगा ठीक है तो उसमें बहुत सारे डेटेल आ जाते है कि प्रिंटिंग काउंटिंग कितना हुआ है या आपने टेस्ट प्रिंट का इससे आने वली है इससे पता चल पाता है तो देख लिए टेस्ट प्र यहाँ पर देखें अभी यह प्रिंट आ गई यहाँ पर देखें अभी यह जो आपने चेक इंक कलर है इसमें कई पर भी एक भी ब्लोक ऐसा खाली नहीं होना चाहिए पुरे की पुरी जो लाइनिंग है एक कलर आना चाहिए पहले जो सी कलर है मैजन्डा कलर है, light मैजन्डा कलर है यहाँ पर क्रेन कलर है, यहाँ पर light मैजन्डा कलर है, black कलर है, yellow कलर है, यह जो छे कलर है इसकी जो जो लाइनिंग दिख रहा है, test print जो निकल आयो, यह एकड़म बराबर जो कलर है actual, वो ही दिखना चाहिए अगर इसके आंदर का एक भी ब्लॉक खली है या उपर निचे हो गया है अगर कोई कलर एक दूसरे में मिक्स हो गया है तो भी आपनी प्रिंट सही नहीं आज जाती है उसका जो अगर ये सेटिंग आपकी गलत हो गई है तो आपकी पेंट डेफिनेटली खराब आज जाएगी तो अगर इसको सही करना है तो एड क्लिन देना पड़ेगा अगर एड क्लिन देते है तो पुरी की पुरी जो अपना एड है वो क्या करेगा कि पुरा इंक इनिशाइट यह हो जाएगा इंक ले लेगा और उसके बाद में फिर से एक बार टेस्ट प्रिंट निकल के देख स एड हो गया है तो मेरा ब्लू कलर ठीक से नहीं अगर यहाँ पर बाकी के जो सब कलर है वो सब ठीक है लेकिन इतना से प्राबलम के लिए मैं कुछ करना नहीं जाता हूँ अगर मेरे बड़े से बड़े कोई ब्लॉक आ जाता है मैं इंक चेंज करता हूँ तो कभी यह ऐसी ह हो जाता है तो ठीक है तो अभी आपको उसमें स्क्रीन पर दिखाता हूँ कि एड क्लिंट कहिसे देना है स्टार्ट पर जाए और यहाँ पर डिवाइस एंड प्रिंटर यहाँ पर क्लिक के जाए ओके यहाँ पर इप्सवन यल 805 सेरीज मेरा प्रिंटर का मॉडल नंबर औ और राइट क्लिक करकर प्रिंटिंग प्रफॉर्मंस में जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको यह प्रिंटर की सेटिंग अन हो जाएगी तो यह सेटिंग पर यहाँ पर मेन है और मोर ऑप्शन है मोर ऑप्शन पर जाके और यहाँ पर जो तिसरा ऑप्शन है तो यहाँ पर nozzle check देना है, nozzle check देकर आपको यहाँ पर cancel our print, अगर मैं यह print दुबारा यहाँ पर आईसे डाल देता हूँ, और एक बार फिर से निकल के देखता हूँ, तो यहाँ पर आप यहाँ से भी print दे सकते हैं, और वही काम delete और start बटन दबा कर भी वही print दे सकते हैं, तो यहाँ पर देख लिजए, यह cleaning not knitted है, यहाँ पर जो block दिख रहे हैं आपको, ठीक है, यहाँ पर जो block दिख रहे हैं, यहाँ ऐसे block खली नहीं होना चाहिए, तो उपर की जो good printing है, यहाँ पर जो good printing आने चाहिए, तभी तो आपनी image printing सही आ जाएगी, अभी देखिए मेरी good आ गई है कि नहीं, एकदब very good printing आ गई है, तो मेरे सारे color सही से है, तो अभी printer सही है, अगर आपको लगता है कि मेरी printing सही नहीं आ रही है, तो आप यहाँ पर air cleaning भी दे सकते हैं, तो air cleaning का option यहाँ पर है, अगर आप यहाँ पर start करते हो, तो आपका air cleaning चलो हो जाएगा, best printing, वो nozzle check कि जैसी print आए थी, वो ऐसी print आएगी, अगर वो printing सही आती है, तो आपकी setting एकदम right बन गई, तो आपके printing image quality एकदम best आ जाएगी, तो यहाँ पर head cleaning देते है, ओके, इस LH 805 को, और बाकी का 800 जो printer था, उसको head cleaning और power cleaning ऐसे बहुत सारे option थे, और नीचे है, front head alignment, तो alignment अगर आपको print आच्छी नहीं दिख रही है, तो यहाँ पर भी एक good printing और एक bad printing का option होता है, अगर यह आप यहाँ से भी setting कर सकते है, यहाँ से, ठीक है, तो मेरे setting सब सही है, तो मेरे कुछ करने की जरूरत नहीं मुझे, और यहाँ पर power ink flashing है, अगर आपकी ink खतम हो जाती है दुबर आप ink डाल देते हैं, तो यहाँ पर power ink finishing यहाँ पर option का option का option दे दीजिए, तो आपकी okay करेंगे तो जो आप ink डालते हो ओपस, तो यह print पूरी printer के आंदर recycle हो जाती है, ठीक है, तो चलिए, आभी पहले setting लगा लेते हैं, तो मैं फिर से एक बार जाता हूँ, यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर paper source, paper source पर कुछ भी नहीं करना है, आपको photo paper ही print करना है, ठीक है, और यहाँ पर document printing है, document size है, यहाँ पर कौन सा paper आप use करना चाहते है, अगर आप यह 4 size के photo paper पर print करना चाहते हो, तो यह 4 लगा लीजे, अगर ऐसे 4 by 6 paper है आपके पास, तो 4 by 6 तो मैं 4 by 6 सा paper यूज करूँगा, तो यह जो tray है, वो 4 by 6 पर attach करना है, और यहाँ पर paper डालना है, तो मैंने यहाँ पर paper लगा लिया, ओके, तो यहाँ पर 4 by 6 size, ओके, यहाँ पर नीचे है border और borderless, यहाँ पर अगर आपका tick mark है, तो आपकी border नहीं आएगी, borderless print आएगी, औ और यहाँ पर tick mark नहीं है, तो border आजाएगी, यहाँ पर operation है, यहाँ पर portrait और landscape, आप कौन सी print, landscape देना चाते हो, या portrait देना चाते हो, तो मैं portrait देना चाता हूँ, या landscape, मुझे landscape देना है, तो मैं landscape का size यहाँ पर select किया, यहाँ पर नीचे है paper type, paper type आपको कौन सा देना है, ips on ultra glossy रख दीजे, तो मेरे पास आभी मैं matte paper यूज़ करता हो, तो ips on matte, ओके, यहाँ पर quality है, image quality, standard और high, standard पर क्या होगा, कि आपकी एक basic general quality आजाएगी, अगर high पर रखते हो, तो आपको एकदम best image quality आएगी, ठीके, photo paper पर हलकी सी भी lining नहीं दिखाए देगा, आप कितने नस्दिक जाओगे, तो भी lining नहीं दिखाए देगा, एकदम proper तरीके से आपको दिखाए देगा, ठीके, और यहाँ पर जो color है, color पर रखना है, gray scale पर नहीं रखना है, gray scale पर रखोगे, तो आपको black and white print आजाएगी, ठीके, यहाँ पर आपको दिखाई भी दीती है, ओके, और यहाँ पर two slides printing है, तो यह off ही रखना है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, कुछ change करने की, यहाँ पर copy है, copy आप कितना देना चाहते हो, उतनी copies देना है, एक print या दो print at a time, यह print छोड़ दी तो यह, ओके, यहाँ पर more option, more option पर जाकर आपको फिर से होई है, सिर्फ यहाँ पर आपको जो select करना है color, तो आप यहाँ पर control, color control पर click किजिए, और यहाँ पर आपको इप्सोन विविड, इप्सोन standard और add of RGB, तो यहाँ पर कौन सा रखना है, अगर आपको अच्छी quality नहीं कलना चाहते हो, जो भी color आपको display पर show होता है, दिखता है, वही color देखना चाहते हो तो आप standard रख दीजे, अगर आपका थोड़ सा आपको ज़्यादा color चाहिए, एकदम skin color अच्छा चाहिए, तो आप यहाँ पर vivid रख दीजे, मैं खुद vivid रख देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर add of correction है, अगर आपकी under image हो, या थोड़ सा dark image हो, तो भी automatic color correction करेगा, color correction यहाँ पर vivid रखता होगी, तो बाकी कुछ करने की जरूद नहीं, brightness, contrast, saturation, यह बाकी कुछ भी करने की जरूद नहीं, horizontal, low, vertical, यह कुछ करने की जरूद नहीं, यह अपनी जो, यहाँ पर आप जो correction करते हो, photoshop के आंदर, वही एकदम accurate आ जाएगी, image option, image option की भी कुई जरूद यहाँ पर छेड़ चाड़ करने की, यह आफ ही रख दीजे, यहाँ पर भी कुछ छेड़ चाड़ करने की जरूद नहीं, high speed print देना चाता हो, तो मैं high speed देना चाता हो, और rotation 180 degrees से देना चाता है, तो यहाँ पर high speed पर tick मार रख दीजे, और बाकी कुछ नहीं करना है, ओके, अब यह एक photo print देकर देख लेते, यह मेरा एक passport photo है, मैं इसकी action मेरे passport photo का जो वीडियो बना है, वहाँ पर दिया है, मैं एक action देकर दिखाता हूँ आपको, यह फ्री प्रेस किया, automatic मारे passport photo बन गया है, तो यह passport photo भी कैसे बनाना, step by step process का आपने channel पर वीडियो है, अगर आप देखना चाते हो, तो जरूर देख लिजे, सबसे ज़्यादा popular वीडियो मेरा ही, ठीक है, तो अभी यहाँ पर control P, इसको print देना है, तो simple control P प्रेस कर रहा था हो, ठीक है, control P, control P प्रेस किया, तो यह windows आ गई, यहाँ पर copy अगर यह copy देना चाते हो, यह copy देना है, यहाँ प यह, वही आज जाती है, ठीक है, अगर यहाँ पर जो save रहती है, वही setting save रहेगी, और वही automatic continue print आ जाएगी, ठीक है, यहाँ पर भी मुझे कुछ छेड़ चाड़ने करना है, जो भी मैंने बाहर से लगाई है, वही setting यहाँ पर आती है, ठीक है, अगर आपकी नहीं आती है, तो Photoshop CC के आंदर क्या होता है, कि एक बार setting लगा के रखना पड़ता है, वही automatic save हो जाती है, और वह continue चलो रहती है, और इसके नीचे के जो Photoshop है, 7.0 हो, या CS3 हो, CS5 हो, CS6 हो, तो उसमें क्या होता है, कि यह setting जो reset हो जाती है, reset होने के बाद, अपने अप दुबारा फिर से continue हो orderless है, landscape है, Epson matte है, high quality पर देना चाहता हो, color है, और बाकी more option पर मेरा यहाँ पर कुछ भी नहीं, मैंने advanced setting, color correction यहाँ पर custom किया है, advanced setting पर विवेड किया है, ठीक है, बाकी कुछ change नहीं करना है, एकदम best image quality आएगे, आपको मैं simple print देके दिखाता हो, यहाँ पर print दिया, यहाँ पर okay, अभी print आजाएगी, तो यह यहाँ पर थोड़ी सी printing slow आजाती है, लेकिन image quality एगदम best आजाती है, अगर आप यहाँ पर standard रख देते हो, तो आपकी printing की quality इतनी आच्छी नहीं आएगी, उसको आपको lining दिखाई देगा, ठीक है, तो यहाँ पर आप printer पर click करके, यहाँ पर भी printing देख सकते हैं, okay, cancel करना चाहते हो, तो यहाँ से भी cancel कर सकते हैं, अगर यहाँ से cancel करना चाहते हो, तो delete के button भी press कर सकते हैं, okay, तो यह है, इसी image quality सबसे better आती है, okay, दोस्तों आज के लिए इतना ही बस आपको यह video पसंद आ गया होगा, अगर पसंद आता है, तो इ printer का problem वो भी solve कर सकते हैं, देख लिए आप printing कैसी आ जाती है, okay, तो आप printing देख सकते हैं कि बिलकुल एकदम best image quality की setting आ गई, कई पर भी lining नहीं है, अगर आप देखना चाहते हो, तो एकदम detail के साथ में, कहा पर भी lining नहीं है, अगर आप देखना चाहते हो, तो एकदम detail के सा best image quality आ गए, ठीक है, तो उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गए होगा, पसंद आता है, तो जरूर से like कीजे, share कीजे, और मेरे साथ photography और Photoshop सिखने के लिए चैनल को भी subscribe कीजे, ताकि इससे क्या हो जाएगा, कि आगे आने वाली जो वीडियो है, इसकी notification आपको आ जाए के जवाब देने के कोशिश करूँगा, तो thank you for watching वीडियो, आज के लिए बस इतना ही,